congress पार्टी के वरिष्ठ नेता और माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के अध्यक्ष इमरान प्रतापगढ़ी जी हमारे साथ हैं। सर, बुलडोजर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में चलने के बाद दिल्ली पहुँच गया है, आपको क्या कहना है?
ये जो बुलडोज़र की संस्कृति है, हम पहले दिन से इसके खिलाफ थे। लोगों की छतें तोड़ देना, लोगों के घर तोड़ देना, लोगों की दुकानें तोड़ देना, और वो भी एक तरफा कार्रवाई के तहत पुलिस का रौब दिखाने के लिए आप धीरे-धीरे तमाम राज्यों को पुलिस स्टेट बनाते जा रहे हैं। और जब दिल्ली में आप इस तरह की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश की भी अवहेलना कर रहे हैं, ऐसे में आप अंदाज़ा लगाइए कि जब supreme court के 20 किलोमीटर के दायरे में ये हाल है तो खरगोन में क्या हुआ होगा, उत्तर प्रदेश में क्या हुआ होगा, किस तरह से गरीबों को प्रताड़ित किया गया होगा, आप बस इसकी कल्पना कर सकते हैं। यह संस्कृति बहुत ख़राब है। आप दरअसल लोगों की घर, लोगों की छतें, लोगों की दुकानें नहीं तोड़ रहे हैं, आप लोगों का भरोसा तोड़ रहे हैं। वो भरोसा जो देश को आगे ले जाता है, वो भरोसा जो देश को समृद्ध करता है, ये अच्छा नहीं है देश के लोकतंत्र के लिए।
लेकिन जिस तरह से बुलडोजर सिंबल बनता जा रहा है, उसे कैसे आप देखते हैं?
नहीं, बुलडोजर सिंबल बन जाना आ, लोकतंत्र के लिए किसी भी दुनिया के किसी भी देश में लोकतंत्र के लिए अच्छा तो नहीं है। अगर चंद लोग उसे सेलिब्रेट कर रहे हैं तो फिर आप उसे अच्छा नहीं करार दे सकते। लोगों लोकतंत्र तो सबको जोड़ करके लेकर के चलने वाला है, लोगों को पालने वाला है, जनता का जनता के द्वारा शासन है। लेकिन आप उसमें एक बिल्कुल तानाशाही, खरगोन के डीएम कहते हैं कि हमारी तरफ से ध्वस्तीकरण का कोई आदेश नहीं पारित हुआ, लेकिन आपने सैंतालीस दुकानें तोड़ दी। किसके आदेश पे तोड़ा गया? गृहमंत्री ने आदेश दिया, कोई लिखित आदेश नहीं। कल एक आरटीआई में यह खुलासा हुआ है। आज दो दिन पहले झड़प हुई, झड़प के बाद आप सीधे-सीधे ये कहते हैं कि हम ध्वस्तीकरण करने जा रहे हैं। तीन दशक से आपको अतिक्रमण नहीं दिखा, या फिर आप कुछ दिन और रुक करके अगर आपको सही कार्रवाई करनी थी और देश को यह भरोसा दिलाना था कि हाँ हम अतिक्रमण के खिलाफ ही कार्रवाई कर रहे हैं, हम क्यों ना माने, देश क्यों ना माने कि आप सीधे-सीधे एक समुदाय को टारगेट करने के लिए कर रहे हैं। आप मुसलमानों की दुकानें, आप मुसलमानों का घर इसलिए तोड़ रहे हैं क्योंकि आपको उन्हें डराना है, उन्हें यह एहसास दिलाना है कि नहीं, बुलडोजर जिसे चाहेगा उसे नेस्त नाबूद कर देगा। आज आपने देखा होगा ऐसे विजुअल आपके ही टीवी चैनल ने दिखाया है कि जिसमें गांधी जी की तस्वीर है, गांधी जी का लिखा गया स्लोगन है कि मेरा भारत महान, और उसको एक झटके में बुलडोजर ने जमींदोज कर दिया। आप गांधी जी की आत्मा छलनी कर रहे हैं बुलडोजर संस्कृति से। इसे रोकिए माननीय प्रधानमंत्री जी, ये देश के लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है।
इसके साथ साथ जीवीएल नरसिम्हा राव हैं, वो बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, सांसद भी हैं। उन्होंने कहा है जेसीबी का मतलब है जिहाद कंट्रोल बोर्ड।
अब इस तरह के वाहियात बयान को क्या कहा जाए? भारतीय जनता पार्टी के अप्रासंगिक हो चुके नेताओं का, लगभग मार्गदर्शक में पड़े हुए नेताओं का मार्गदर्शक मंडल में पढ़े हुए नेताओं का यही काम रहता है कि एक फुल फॉर्म निकालो, ट्वीट कर दो और थोड़ी देर मीडिया में बहस हो जाए। अगर फुल फॉर्म पे ही बहस शुरू की जाए तो आज वो जेसीबी का मतलब ये बता रहे हैं, तो उनके सहयोगी नीतीश कुमार जी ने भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी का फुल फॉर्म बताया था, बहुत झुट्टा पार्टी। बहुत सारे नेता बताते हैं बीजेपी का मतलब भारत जलाओ पार्टी, तो हम क्या उन फुल फॉर्म को सही माने? ये तो सीधे सीधे जीबीएल साहब आग में घी डालने का काम कर रहे हैं। आज जो गुप्ता जी की दुकान टूटी, आज जो झा साहब की दुकान टूटी, आपकी नजर में सारे मुसलमान जो है वो जिहादी हैं, इस सीधे सीधे आप ये कहना चाहते हैं, तो फिर मुख्तार अब्बास नकवी साहब क्या हैं, शहनवाज हुसैन साहब क्या हैं, सैयद जफर इस्लाम क्या हैं, एमजे अकबर क्या हैं, क्या हैं ये लोग? इसका सवाल जो है आ, पूछना चाहिए आपको जीबीएल साहब से। और अगर हम उनकी इस बात पे बातचीत कर रहे हैं तो फिर मुझे लगता है कि उन्होंने ईवीएम के खिलाफ एक बड़ी लंबी चौड़ी किताब लिखी है, मोटी, ईवीएम बैन करने के लिए, तो मुझे लग रहा है उस पर भी बहस होनी चाहिए और उन्हीं के हवाले से, उन्हीं के संदर्भ में बहस होनी चाहिए।
मेरा आखिरी सवाल है, आपके ही जो अन्य नेता हैं पार्टी के और विपक्ष के अन्य नेता भी हैं जो, वो कह रहे हैं कि ये 2024 से पहले का रनअप है, आप इसे कैसे देखते
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी चुनाव ना भी हो तब भी उसे नफरत की कार्रवाइयां तो करनी ही हैं। तो ये कह करके हम बच नहीं सकते कि 2024 की तैयारी है। वो 2024 की तैयारी नफरतें फैला करके कर रहे हैं। हम भी 2024 की तैयारी में मोहब्बत के साथ आगे बढ़ें, जनता के मुद्दों पर खड़े हों, लोगों के साथ खड़े हों। सिर्फ कह भर देने से काम नहीं चलेगा। चलिए, उतरिए सड़क पर, लोगों के लिए खड़े होइए, लड़िए, तब बात बनेगी। ऐसे ये कह देने से, जिम्मेदारियों से मुक्त होने से काम नहीं चलेगा।
तो क्या फिर आप जाएंगे जहांगीरपुर या जहां जहां बुलडोजर चले वहां?
बिल्कुल जाहिर सी बात है, हमारा डिपार्टमेंट लगातार काम कर रहा है। हम कानूनी तौर पर भी इसमें लगातार साक्ष्य इकट्ठा कर रहे हैं। हम supreme court जाने के लिए भी तैयार हैं। हमने लगभग मध्य प्रदेश से रिलेटेड मामलों में साक्ष्य इकट्ठे किए हैं और यहाँ भी गुप्ता जी का घर टूटा है, झा साहब का टूटा है, किसी और परिवार का टूटा है, हम साक्ष्य इकट्ठा कर रहे हैं। और भी लोग supreme court जा रहे हैं, हम या तो उन्हें मदद करेंगे या हमारा प्रयास रहेगा कि हमारा विभाग जो है वो अलग से supreme court जाए, पीआईएल दाखिल करे और इस संस्कृति को रुकवाए, क्योंकि लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं।
तो पीआईएल में क्या मांग रही है आप?
नहीं, जाहिर सी बात, हमारी ये मांग है कि आप बिना नोटिस दिए, बिना कुछ कहे, रात में घटना हुई, दो बजे घटना हुई, तीन बजे घटना हुई, सुबह दस बजे आपने घर तोड़ना शुरू कर दिया। आप कैसे तय कर लें कि दोषी कौन है? किसी भी स्टेट का गृह मंत्री कैसे तय कर लेगा तुरंत कि दोषी कौन है? तो न्यायपालिकों पे ताला लगा दीजिए, न्यायपालिका पे आप बंद कर दीजिए अदालतें, कोई काम ही नहीं है फिर तो उनका। सीधे सीधे बात यही हुई ना कि अगर आप ही तय कर लेंगे कि दोषी अंसार हैं दोषी, इमरान है दोषी, फलाने हैं, तो फिर तो खत्म हो गया ना, न्यायपालिका का कोई मतलब ही नहीं रह जाता ना। तो ये नैरेटिव बनाना बंद करिए। गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री परिवार का मुखिया होता है, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों के अलावा भी जो जनता है वो भी उनका परिवार है ना। तो आपको सबका हित देखना पड़ेगा, सबके साथ न्याय करना पड़ेगा। ये संस्कृति गलत है, हम इस संस्कृति के खिलाफ हैं।
तो आप आ, कब तक जाएंगे supreme court इस पीआईएल के साथ?
हम बहुत आज देखिए, आज supreme court ने संज्ञान लिया है एक, अ, किसी की पीआईएल पे, हम उसे देख रहे हैं और हम कानूनी टीम से अपनी सलाह भी कर रहे हैं कि किसी भी गरीब का घर, किसी भी, आ, आ, उत्पीड़न के लिहाज से अगर किसी का भी घर तोड़ा जाएगा तो हमारा विभाग खुल करके सड़क से लेकर के न्यायपालिका तक लड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं। हम जल्दी ही supreme court जाने का प्रयास करेंगे इसमें।
जी, तो ये थे इमरान प्रतापगढ़ी जी हमसे बात करते हुए। कैंपस अश्विनी हेलन के साथ मैं सुप्रिया भारद्वाज, Aaj Tak, दिल्ली।